सब्सक्राइब कीजिए इंडियन डिफेंस न्यूज चैनल को और बेल अकनी को दबाईए डिफेंस रिलेटेड न्यूज सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अनसुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस न्यूज की डिफेंस टॉक स्रीज में जहां पर हम रोज नए नए डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं तो चलिए देर ना करते हुए आज की वीडियो सुरू करते हैं आज की पहली अपडेट इलक्ट्र आप्टिक सिस्टम को लेके हैं कॉंट्रो प्रिसेशन टेकनोलोजी नाम की एक कंपनी है जो की इलक्ट्र आप्टिक सिस्टम और इंफ्रेट सेंसर को मैनुफेक्चर करती है और इनको स्वेशली डिफेंस और होमलेंड सेक्योरिडी के खेतर में इस्तमाल किया जाता है डियाइड्यो की तरफ से हमारी वीवीज में इस तरीके की सिस्टम को इंस्टॉल करने के लिए टेंडर को फ्लूट किया गया था और इस टेंडर में कंट्रो प्रिसेशन टेकनोलोजी की आईसकाई 50 HD सिस्टम को सिलेट किया गया है I-Sky models की बात करें तो इनको 1990s के दोर से अलग-अलग वेवीज और aerial platform में इस्तमाल किया जा रहा है और I-Sky 50 इसकी सबसे latest model है इसमें highly sensitive multi-spectral sensor और gyro stabilization दिया गया जिनकी मदद से ये बहतर तरीके से image को process कर सकता है I-Sky 50 को specially challenging environment में operate करने के लिए अभी design किया गया है और control precision technology की तरफ से बताया गया कि उनको खुसी है कि उनको DRDO की products के लिए system को supply करने का मौका मिला और आगे चलके वो इसे और मजभूत बनाने की कोशिस करने वाले है अच्छी बात ये कि I-Sky system को सिर्फ ये वीज में नहीं बलकि ए क्राप्ट और हिलिकॉप्टर्स में भी इस्तमाल किया जा सकता है अगला update हमारे T-72 और T-90 main battle tanks को लेके है defense execution council की तरफ से अभी DRDO को हमारे T-72 और T-90 tanks के लिए एक indigenous troll assembly system को develop करने के लिए approval दे दिया गया है आम तोर पर tanks में mine clearing facility होनी चाहिए क्योंकि अगर दुस्मनों ने anti-tank mine बिछा रखा है तो उस रास्ते में हमारे tanks आगे नहीं बढ़ सकते है ऐसे में अगर tanks की front section में mine clearing device को install किया गया होगा तो ये आराम से mine field से mine को clear करते हुए आगे बढ़ सकता है DRDO ने पहले भी इस तरीकी की system को develop कर रखा है और 2018 के दोरान defense expo में इसे प्रदर्सन भी किया गया था और कुछ sources के मताबिक हमारे कुछ tanks में इसको अभी लगाया जा चुका है आम तोर पर Arjun tanks में इसको fit किया गया था और अभी हमारे fleet में सबसे ज़्यादा मातरा में T-72 और T-90 tanks मौजूद है तो अभी इन tanks में इन system को install करने की प्रक्रिया को सुरू किया जा सकता है अगला update थोड़ा सा जला हुआ है मतलब अगर आप इस headphone लगा कर भी सुन रहे होंगे तो आपको जलन की बू आ सकती है आप सब जानते होंगे कि recently भारत की तरफ से अपनी K4 missile को टेस्ट किया गया था और ये भी बता गया है कि साइद अभी ये K4 missile का आखरी टेस्ट होने वाला यानि कि अब से K4 missile को हम सर्विस में सामिल कर सकते हैं तो recently पाकिस्तान के तरफ से भी अपनी एक missile को टेस्ट किया गया है जिसका नाम गजनवी missile है और पाकिस्तान की ISPR की तरफ से बता आगया कि ये भारत की K4 missile की टेस्ट को जबाब दे सकता है और अगर भारत के पास K4 जैसे मिसाइल है तो पाकिस्तान के पास भी गजनवी जैसे मिसाइल मौजूद है जो की नुकलियर हमला कर सकती है और पाकिस्तान की जो डिफेंस एक्सपर्ट से उनका मानना ये है कि गजनवी मिसाइल की टेस्ट को एक बैलंसिंग आग के तोर पर किया गया है और आपने नोटिस किया होगा कि जब भी भारत की तरफ से कोई मिसाइल को टेस्ट किया जाता है उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से कोई ना कोई मिसाइल को टेस्ट किया जाता है और इस बात को आप दिवाली वाले किस्तों से रिलेट कर सकते हैं क्योंकि अग पर बगल वाले की रॉकेट 100 फिट गया तो हमारा रॉकेट 90 फुट जा सकता है या फिर 110 फुट तक जा सकता है लेकिन भारत की तरफ से जिस मिसाइल का टेस्ट किया गया था ये करीब 3500 किलोमेटर तक मार कर सकता है जिसमें एंटायर पाकिस्तान आ जाता है जबकि इसको पाकिस्तान की तरफ से जिस मिसाइल को टेस्ट किया गया है उसकी रेंज मैक्सिमम मैं 320 किलोमेटर तक है और यहाँ पर मैक्सिमम से मेरा मतलब मैं हीरो आलॉम के उपर प्ले स्टोर के सारे आपस का फिल्टर ढालके उसको जॉन अबराम बता रहा हूँ और इस बात को पाक सकते हैं कि कैसे क्योंकि 3500 और 320 में बहुत बड़ा अंतर होता है अगर यह 350 और 320 होता तो यह acceptable होता लेकिन यहां पर 3500 और 320 की बात चल रही है और 320 को 3500 की बराबरी का बता जा रहा है तो इस equation को solve करने के लिए आपको पाकिस्तानी मैत हाना जरूरी है और यह सिर्फ हकीम अब 320 into 0 is equal to 0 यानि की RHS is equal to 0 अभुआना LHS is equal to RHS hence proof यानि की गजनवी मिसाइल की बराबरी कर सकता है लेकिन एक बात में यहां पर बताना भूल गया कि K4 मिसाइल एक सम्मरीन लॉंज मिसाइल यानि की इसको पानी के अंदर से fire किया जा सकता है जबकि गजनवी मिसाइल ए की बराबरी कर पाएगा कमेंट करके मुझे इसकी अंसर जरूर बताएगा अगला अपडेट अर्जून टैंक्स को लेके हैं आप सभी को याद होगा कि 2019 की अन तक अर्जून MK1 की सारे critical trial पूरे हो चुके थे और यह बता जा रहा था कि अर्जून MK1 को अभी finally army में इंडक् किये गए थे जिनमें से 14 major upgrades थे अभी आर्मी में अर्जून टैंक की दो रेजिमेंट सामिल है जिसमें total 124 टैंक है और साथ ही अर्जून MK1 की 118 unit को आर्मी में सामिल करने का पहले प्लान किया गया था लेकिन अभी CBRD की तरब से बता गया कि इस order को अभी दुगना किया ज होने वाले हैं अभी अर्जून टैंक में जर्मन मेड M2 engine का इस्तमाल किया जाता है जो कि करेब 1400 हस्पाव जिनवेट करता है पर अभी CBRD की तरब से अर्जून टैंक के लिए 800 HP की engine को indigenous तरीके से डबलब किया जा रहा है जिसमें private farms की तरब से DRD को मदद किया जा रहा है औ T90 और T72 टैंक के साथ head on compare किया गया और इस comparison में 20 parameter को test किया गया था उसमें अर्जून टैंक की performance T90 और T72 के मुकाबले काभी बहतर था और साथ ही T72 टैंक से point blank range से fire किया जाने के बाद भी अर्जून टैंक पर कोई असर नहीं हुआ था अगर आपको फिर वी विश्वास नह को जब अर्जून टैंक को evaluate करने के लिए दिया गया तो उन्होंने इसको desert Ferrari का नाम दिया और उनके मुताबिक अपने segment सबसे बहतरीन टैंक है और साथ ही चाइना के military research academy के deputy commander लिव दबांग ने भी अभी अर्जून टैंक की प्रसंसा की है तो दोस्तों अभी के लिए इतना कर दोस्तों मुताब तोस्तों अभी के लिए को बात बात बातु पका जब रहएंसे लिए।